Hello friends, welcome to my YouTube channel. तो फ्रेंड्स, आज का जो हमारा वीडियो रहेगा ये ये हमारा जो लास्ट पेपर्स जो थे आपके एचएसएससी के, ठीक है, और ख़ास करके जो हरियाणा पुलिस का जो पेपर था कांस्टेबल का, सब इंस्पेक्टर का, उनमें जो क्वेश्चंस पूछे गए थे, ठीक है, वो क्वेश्चन जो है इस वीडियो में आपके रहने वाले हैं स्टूडेंट, ठीक है। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं स्टूडेंट। सबसे पहले चलते हैं हम अपने हरियाणा सामान्य ज्ञान के पोर्शन की तरफ, ठीक है। तो वीडियो को पॉज करके स्टूडेंट कोशिश करना कि आंसर खुद से दे पाओ। पहला क्वेश्चन है, हरियाणा में राज्यसभा की कितनी सीटें हैं? ठीक है, तो हरियाणा में जो राज्यसभा की सीटें हैं वो है स्टूडेंट पाँच, ठीक है, लोकसभा की टेन है। नेक्स्ट है, हरियाणा में पहली बार राष्ट्रपति शासन किस वर्ष लगाया गया था? तो देखो स्टूडेंट, ये कब लगाया गया था आपका जो ऑप्शन है इसका, पहले कोशिश करो खुद से इसका आंसर लिखो साइड में और उसके बाद मिलाना, ये 1967 था। हरियाणा के किस प्रसिद्ध मेले में सरोवरों में स्नान तथा पितरों की शुद्धि के लिए पिंडदान जैसे बड़े बड़े अनुष्ठान होते हैं? तो कौन सा मेला है स्टूडेंट जिसमें पिंडदान भी होता है और अनुष्ठान भी होते हैं जो आपके, ठीक है, पितरों की शुद्धिकरण के लिए? तो यहाँ पर जो आपका है ऑप्शन नंबर जो आपका है वो बी रहेगा, पेवा मेला में। नेक्स्ट है, कैथल के फल गांव में किस मेले का आयोजन किया जाता है? तो देखो स्टूडेंट, जो कैथल का फल गांव है काफ़ी ज़्यादा फेमस है यहाँ का जो मेला, तो वो है फल्गु का मेला। नेक्स्ट है, नारनौल में स्थित चामुंडा देवी के मंदिर का निर्माण व जीर्णोद्धार किसने करवाया था? तो ये स्टूडेंट किसने करवाया था? देखो नारनौल में स्थित है ये चामुंडा देवी मंदिर। कई बार ये भी पूछ लेते हैं चामुंडा देवी मंदिर कहाँ है, तो ये राजा नूर नूरकर्ण ने कराया था। देवी तालाब के शिव मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? तो जो देवी तालाब का शिव मंदिर है इसका निर्माण जो है स्टूडेंट्स वो आपका किसने करवाया था? सरदार मंगल रघुनाथ जी ने। नेक्स्ट आता है हमारा हरियाणा में वह धार्मिक स्थान जहां सूर्य ग्रहण के अवसर पर लाखों यात्री स्नान व धर्मानुष्ठान करने आते हैं। तो स्टूडेंट ये आप सबको पता होगा, हरियाणा का जो धार्मिक स्थान है आपका वो कौन सा है? कुरुक्षेत्र। कौन सा है? कुरुक्षेत्र। तो कुरुक्षेत्र में स्थित धार्मिक स्थान पर जो है इसका मेला जो है लगा जाता है, वहाँ स्नान करने आते हैं कुछ लोग। तो देखो हरियाणा में नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एट, हरियाणा में लोकगीत किस अवसर पर गाए जाते हैं? जो लोकगीत हैं स्टूडेंट ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो आपके हैं लोकगीत, ठीक है, किस अवसर पर गाए जाते हैं स्टूडेंट? तो ये तीनों इसका सही रहेगा, पूर्व त्यौहार ये सारे जो आपके सही हैं। नेक्स्ट, हरियाणा के किस लोक नृत्य को चांदनी रात में खुले मैदान में करते हैं? ठीक है, चांदनी रात में और खुले स्थल पर जो किया जाता है वो नृत्य काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये है धमाल नृत्य। हरियाणा में धमाल लोक नृत्य किस क्षेत्र में किया जाता है? अब ये क्षेत्र भी पूछ लेंगे, तो ये झज्जर और महेंद्रगढ़ जो है जिला, वहाँ पर जो है इसका आयोजन स्टूडेंट्स किया जाता है, तो ऑप्शन ए जो है करेक्ट है।
नेक्स्ट है हरियाणा में मंजीरा लोक नृत्य किस क्षेत्र में किया जाता है? तो देखो स्टूडेंट, हरियाणा में जो मंजीरा लोक नृत्य है ये किस क्षेत्र में किया जाता है? तो ये आपका जो है आपका ये रहेगा मेवात क्षेत्र में किया जाता है। नेक्स्ट है मंजीरा लोक नृत्य में क्या बजाया जाता है? तो देखो यहाँ पर डफ, मंजीरा, नकाड़े, तो ये उपरोक्त सभी जो है इसका आंसर रहेगा। तो ये सारी चीज़ें जो है वहाँ बजाई जाती हैं। नेक्स्ट, निम्न में से कौन सा लोक नृत्य बांगर क्षेत्र में किया जाता है? तो जो बांगर क्षेत्र में किया जाता है स्टूडेंट, तो ये रहता है हमारा लूर। नेक्स्ट, हरियाणा में कौन सा लोक नृत्य मुख्य रूप से शादी के अवसर पर किया जाता है? तो शादी के अवसर पर देखो स्टूडेंट, आपको सबको पता है कि यहाँ पर जो है आपका घोड़ा नृत्य किया जाता है। हरियाणा के कुरुक्षेत्र जिले में ज्योतिसर सरोवर तीर्थ क्यों प्रसिद्ध है? तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है स्टूडेंट आपका, क्योंकि यहाँ पर जो श्री कृष्ण भगवान थे उन्होंने अर्जुन को गीता का उपदेश दिया था। नेक्स्ट, हरियाणा के कुरुक्षेत्र में कुरुक्षेत्र में क्या स्थित है? इन तीनों में से देखो कौन कौन से हैं। एक तो है प्रसिद्ध सर, सर्वेश्वर महादेव मंदिर और एक है ज्योतिसर, तो दोनों हैं। कुरुक्षेत्र का प्रसिद्ध सर्वेश्वर महादेव मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? तो इनका जो इसका जो निर्माण कराया था वो बाबा श्रवण नाथ ने करवाया था। तो ऑप्शन जो है इसका बी करेक्ट है। नेक्स्ट है स्थानेश्वर महादेव मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? तो जो स्थानेश्वर मंदिर है ये भी जो आपका कुरुक्षेत्र में है, तो इसका जो निर्माण करवाया गया था स्टूडेंट्स, वो निर्माण करवाया था आपका ये पुष्यभूति ने। नेक्स्ट है गुरुग्राम, गुरुग्राम जो है उसमें माता शीतला देवी का मंदिर है, इसका निर्माण जो है कब करवाया गया था? क्वेश्चन ये भी पूछ लेते हैं शीतला माता का मंदिर कहाँ है, तो ये 1650 में। निम्नलिखित में से किस स्थान पर मनोकामना पूरी होने पर घड़ी चढ़ाई जाती है? तो बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये स्टूडेंट्स। जो आपका पीर है यहाँ पर अम्बाला से आते हुए करनाल की साइड आते हुए रास्ते में आता है पीर नौगजा की मज़ार पर घड़ी चढ़ाई जाती है। निम्नलिखित में से कौन प्रेम शब्द का पर्यायवाची नहीं है? तो अब यहाँ हिंदी का क्वेश्चन है स्टूडेंट, कौन सा जो है प्रेम का पर्यायवाची नहीं है? ठीक है, पर्यायवाची देखना है हमने। ठीक है, तो घृणा जो है आपका ये विलोम हो गया, पर्यायवाची नहीं है। नेक्स्ट है जोते हु, जोते हुआ खेत का निर्माण सिंधु सभ्यता के किस स्थल में मिला है? तो ये स्टूडेंट देखो कहाँ पर मिला है आपका, यहाँ पर जो है आपका ऑप्शन नंबर ये जो है कालीबंगा बिल्कुल करेक्ट है। भारत के अनुच्छेद 56 किससे संबंधित हैं? तो जो आपका भारत का अनुच्छेद 56 है स्टूडेंट, ये है आपका भारत के राष्ट्रपति के कार्यकाल प्रावधान से, यानी कि ऑप्शन सी। नेक्स्ट है भारत में जैव विविधता की दृष्टि से कौन सा तप्त स्थल में शामिल है? तो तप्त स्थल में जो शामिल है स्टूडेंट्स वो आपका है पश्चिम घाट। ठीक है, ए ऑप्शन इसका करेक्ट है। नेक्स्ट है निम्नलिखित में से कौन से एक उपनिषद के उदय का अत्यधिक उत्कर्ण उपयुक्त कारण है? तो ये है आपका सामंतवाद, सी ऑप्शन जो है इसका करेक्ट है। भाषण और अभिव्यक्ति का अधिकार जो प्रदत्त है वो किसके, कौन से संविधान के अनुच्छेद कौन से के द्वारा जो है वो आता है? तो ये 19 अनुच्छेद के अनुसार। निम्नलिखित गति में कौन सी तीव्रतम है? इनमें से सबसे ज़्यादा मतलब कि ये पूछ लिया बड़ी किलोमीटर पर आवर।
व्यष्टि अर्थशास्त्र का किससे संबंध है? तो देखो स्टूडेंट्स, यहाँ पर ऑप्शन पढ़ोगे आप तो ये दोनों से ही है, तो इसका जो ऑप्शन रहेगा आपका ए और बी दोनों रहेंगे आपके, ठीक है। नेक्स्ट है के एम एन ओ फोर में मैग्नीज की ऑक्सीकरण संख्या क्या है? तो देखो स्टूडेंट, आपने यहाँ पर फाइंड आउट करनी है, प्लस सेवन निकलेगी, ये कैसे निकलेगी मैंने वीडियो बना रखी है, वहाँ देख लेना। बिहार और उत्तर प्रदेश राज्यों की सम्मिलित परियोजना क्या है? तो देखो बिहार और उत्तर प्रदेश की है गंडक परियोजना। नेक्स्ट है X C O two F two की आकृति कैसी होगी? तो स्टूडेंट ये भी वीडियो है, केमिस्ट्री का क्वेश्चन है, प्लस टू का, ये त्रिकोणीय द्विपिरामिडल निकलेगी। सुभाष चंद्र बोस अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा कहाँ पर स्थित है? तो ये है स्टूडेंट्स आपका कोलकाता में। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर आपका, इंग्लिश को छोड़ेंगे हम। भूमिपुत्र शब्द किस समस्या से संबंधित है? भूमिपुत्र यह क्षेत्रवाद से। नेक्स्ट है डोबेराइन 120 डिग्री सेल्सियस पर अमोनिया से क्रिया करके क्या देता है? सॉरी डाइबोरेन, ठीक है, डोबेराइन तो वैज्ञानिक थे, तो ये था B two H six. AIDS रोग का जनक कौन है? विषाणु है, ठीक है, जो एड्स रोग फैलाता है वो है विषाणु। नेक्स्ट है निम्नलिखित विकल्पों में से प्रारंभिक समक संग्रह के तीन मूलभूत तरीके क्या हैं? तो देखो स्टूडेंट यहाँ पर जो है काफ़ी सारे दे रखे हैं, उसके बाद इनको अरेंज करना है आपने, पहले इसको रीड कर लीजिए, तो इसका वन टू और फोर जो है आंसर आएगा। यहाँ से देख लो वन टू फोर, ठीक है, नेक्स्ट वन टू फोर है स्टूडेंट, ठीक है। तो अगला क्वेश्चन चलते हैं हम, हुक के नियमानुसार कम कम निरूपण के लिए, ठीक है, लेस निरूपण के लिए क्या होगा आपका प्रतिबल इज़ इनवर्सली प्रोपोर्शनल. निम्न में से कौन सा अंग मनुष्य के मादा प्रजनन से संबंधित नहीं है? तो देखो गर्भाशय, अंडवाहिका, अंडाशय, शुक्रवाहिका, तो शुक्रवाहिका जो है वो मेल का है ना कि फीमेल का। निम्न में से किस अणु आयन में आयुग्मित इलेक्ट्रॉन नहीं होते? तो यहाँ पर जो इलेक्ट्रॉन नहीं होते वो होते हैं ओ टू माइनस टू में। भारत में पूंजी खाते की परिवर्तनीयता पर कौन सी समिति बनी है? तो ये है स्टूडेंट आपका तारापोर समिति, ठीक है, तो सी ऑप्शन जो है इसका करेक्ट रहेगा। नेक्स्ट है आपका महात्मा गांधी का जन्म 2 अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर को गुजरात के पोरबंदर में हुआ था। इसका सही अनुवाद जो है ये आपने इंग्लिश में बताना है। तो आगे चलते हैं, जीनर डायोड का प्रयोग किस रूप में होता है? इसका आएगा वोल्टता नियंत्रक। इंग्लिश के क्वेश्चन आप खुद सॉल्व कीजिएगा स्टूडेंट, अगली वीडियो में इंग्लिश के अलग से वीडियो लाऊँगी मैं। पुस्तास पुस्टा घास प्रदेश कहाँ पाया जाता है? तो ये हंगरी में है। वह ट्रिपलेट कोड जो अनुवाद प्रक्रिया को रोकती है, ट्रिपलेट कोड जो अनुवाद प्रक्रिया को रोकता है तो वह U double A. Next question आता है, एसआई मात्रक में बोल्ट्जमान नियतांक का मान कितना है? तो यहाँ पर जो आपका ऑप्शन डी है one point three eight into ten raise to power minus twenty three. Next है बुलियन नियमानुसार ए ब्रैकेट में A plus B is equal to क्या होगा? ठीक है, एक जस्ट वन मिनट, ये क्वेश्चन था स्टूडेंट। कौन सा जंतु चीर्णता दर्शाता है? तो यह है फ्राइनोन्स। निम्न में से किससे वाटर फ्रेम नामक कताई मशीन का आविष्कार किया था? तो यह है रिचर्ड आर्कराइट। इंग्लिश को छोड़ेंगे और मैथ को भी छोड़ेंगे। कुमार गंधर्व विजोट गायिका किसे मानते हैं? तो ये हैं लता मंगेशकर। मिट्टी में नमक की उच्च सांद्रता के उगने वाले पौधे कौन से होते हैं स्टूडेंट्स? तो ये आपके ए ऑप्शन जो है बिल्कुल करेक्ट रहेगा। कश्मीर घाटी निम्नलिखित में से किस पर्वत श्रेणी के बीच में स्थित है? तो ये कहाँ पर जो है स्थित है स्टूडेंट आपकी बी इसका ऑप्शन ठीक रहेगा, पीर पंजाल और बृहत हिमालय में। मैथ को छोड़ेंगे। नेक्स्ट है साइंस का B B M G A L में निम्न में किसका द्वितीय आयन विभव अधिक होगा? ठीक है, बेरिलियम, बोरोन और मैग्नीशियम में से बोरोन का होगा। ध्वनि सबसे तेज संचरण किसमें करती है स्टूडेंट? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये ठोस में सबसे ज़्यादा तेज करती है। नेक्स्ट है, ये न्यूमेरिकल है, ठीक है, न्यूमेरिकल है, इसको सोल्व कर लेना स्टूडेंट, ये पढ़ लेना इसको, ठीक है। अभी दस प्रेक्षणों का परासरण फोर है तो प्रत्येक प्रेक्षण को दो से गुना कर दिया जाए तो उसका क्या परासरण जो है आपका रहेगा, चार रहेगा आंसर। जयशंकर प्रसाद द्वारा रचित महाकाव्य कौन सा है? तो यह है कामायनी। नेक्स्ट है, भारत में विदेशी प्रत्यक्ष निवेश में होने वाले प्रवाह को शामिल किया जाता है, किसमें जो है इसको शामिल किया जाता है? पूंजी खाते की जमा मदों में। नेक्स्ट है, बसंतीकरण के लिए अनुकूलतम तापमान कितना होता है? तो इसका जो ऑप्शन बी है, पाँच डिग्री सेल्सियस से दस डिग्री सेल्सियस होता है। आईयूपैक नेम स्टूडेंट इसका पहचानना है आपने, ठीक है। आईयूपैक नेम है इंटरनेशनल यूनियन जो है प्योर एंड अप्लाइड नेम जो है वो देखना आप इसका। नेक्स्ट है, अरुण यह मधुमेह देश हमारा, यहाँ पहुँच अनजान क्षितिज को मिलता एक सहारा। इस काव्य पंक्तियों में कवि कौन सा है? तो ये है स्टूडेंट जयशंकर प्रसाद। अधिकारों का आदर्शवादी सिद्धांत मनुष्य के किसको दर्शाता है? आर्थिक विकास पर बल देता है। बी ऑप्शन इसका करेक्ट रहेगा। नेक्स्ट है, मैथ छोड़ेंगे। नेक्स्ट है sixty nine Cape of Good Hope की खोज किसने की थी? तो इसकी खोज की थी स्टूडेंट बार्थोलोम्यू डियाज़ ने। नेक्स्ट है, अनवीकरण ऊर्जा का स्रोत कौन सा है स्टूडेंट? नॉन रिन्यूएबल सोर्सेज कौन से हैं? कोयला। जब नियोजित विनियोजन नियोजित बजट से अधिक हो तो ये क्या कहलाती है? तो होती है ब्याज की दर जो है घट जाती है। नेक्स्ट है, साहित्य का शुद्ध शब्द कौन सा होगा? हिंदी का क्वेश्चन है तो इसका पहला ऑप्शन ठीक रहेगा। नेक्स्ट है, सिंधु घाटी की सभ्यता की अधिकतर मुहरें जो है निर्मित हैं किससे? वो है सिलकड़ी से। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी फोर है, निम्नलिखित में से कौन सा एक उपनिवेश के उदय का अत्यधिक उपयुक्त कारण है? तो ये है आपका स्टूडेंट सामंतवाद का, सी ऑप्शन इसका करेक्ट है। इसको छोड़ेंगे इंग्लिश को। आंखों देखा गद्य रचना की विधा क्या है? तो ये है जीवनी। नेक्स्ट है, एक इलेक्ट्रॉन व प्रोटॉन की दी ब्रोगली, जो डी ब्रोगली ने आपका लैम्डा का वैल्यू दिया था वो क्या होगा? इसमें वेग जो है अधिक होगा इलेक्ट्रॉन का। यदि वह परिश्रम करता तो प्रथम श्रेणी में उत्तीर्ण होता, वाक्य किस प्रकार का है? अगर वो करता, मेहनत करता तो ये होता है विधानार्थक वाक्य, ठीक है, करता तो यदि वो ये करता तो ये होता। जल चक्र में कौन सी प्रक्रिया सम्मिलित नहीं होती? तो ये होती है संचलन, बाकी सारी होती हैं। नेक्स्ट है, संयोजन यौगिक क्या होते हैं? जो संयोजन यौगिक बंद अणु के साथ इलेक्ट्रॉन को साझा करते हैं। डी ऑप्शन जो है इसका करेक्ट रहेगा। नेक्स्ट है, प्रश्न काल के ठीक बाद के समय को क्या कहा जाता है? तो इसको स्टूडेंट क्या कहा जाता है? शून्य काल।
नेक्स्ट है प्रश्न, जब वस्तु की कीमत बढ़ने पर कुल व्यय बढ़े तो मांग की कीमत लोच होगी इकाई से कम, यानी कि ऑप्शन ए आपका करेक्ट रहेगा, इसको छोड़ेंगे। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा एक कार्बोहाइड्रेट नहीं है? तो ये है ग्लाइसिन। जो कम बोलता है उसके लिए उपयुक्त शब्द क्या है स्टूडेंट? तो वो होता है आपका मितभाषी। नेक्स्ट है, भारत का सबसे अधिक लीची का उत्पादन कहाँ होता है? तो लीची जो है सबसे ज़्यादा होती है बिहार में। विद्यालय की इमारत के रख रखाव पर किया जाने वाला खर्च कौन सा खर्च होता है? ये होता है डी ऑप्शन, पूंजीगत और विकास व्यय दोनों। नेक्स्ट है, आचार्य रामचंद्र शुक्ल शुक्ल द्वारा रचित कविता की परख किस प्रकार का निबंध है? तो ये आपकी स्टूडेंट भावात्मक से रिलेटेड। नेक्स्ट है, गौतम बुद्ध ने धर्म चक्र व्रत कहाँ से आरंभ किया था? तो इसका ऑप्शन डी है सारनाथ से। यह किसने कहा कि राज्य व्यक्ति का पूर्वगामी है? तो ये अरस्तु ने कहा था स्टूडेंट। निम्नलिखित में से कौन सी संस्था पंचवर्षीय योजनाओं की क्रियान्वयन के लिए जिम्मेदारी देती है? योजना आयोग। ऑप्शन 94 पे चलते हैं। पानी में बनने वाले बुलबुले में जो चमक होती है वो किस कारण से होती है? तो प्रकाश का पूर्ण आंतरिक परावर्तन। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 96, अखिल भारतीय उपयुक्त मूल्य, ये जो है सबसे ज़्यादा जो वजनदार आइटम है ये खाद्य और पेय आता है इसमें। रासायनिक परिवर्तन के लिए असत्य कथन छांटना है आपने, सत्य नहीं है असत्य, तो ये ए ऑप्शन जो है आपका करेक्ट रहेगा। 98 क्वेश्चन है, निम्नलिखित वाक्यों में से अशुद्ध वाक्य को आपने छांटना है, तो इसका जो ऑप्शन ए है आपका बिल्कुल ठीक रहेगा, चारों बेटों के नाम बताओ। मानव के रुधिर का विडोल टेस्ट किसके संक्रमण को दर्शाता है? तो ये डी आएगा आपका Salmonella typhi. Next hundred question, Mesopotamia का क्या अभिप्राय है? तो इसका ऑप्शन ए जो है आपका बिल्कुल करेक्ट रहेगा। तो स्टूडेंट आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और साथ ही साथ स्टूडेंट बेल आइकन दबाइएगा ताकि मैं जो भी न्यू वीडियो डालूँ आप तक नोटिफिकेशन पहुंच सके और ऐसे ही वीडियो लेते लेकर आऊँगी मैं आपके साथ, आप बने रहिए मेरे साथ, ठीक है। और इस वीडियो में हमने मैथ को सोल्व नहीं किया और ना ही इंग्लिश के क्वेश्चन जो है हमने किए हैं, सिर्फ ये हिंदी का और जीएस का आपका और जीके का जो वीडियो था। तो स्टूडेंट नेक्स्ट वीडियो में मैंने इंग्लिश की अलग से वीडियोस बना रखी है, आप वहाँ से इंग्लिश की वीडियोस देख सकते हो। इन सभी पेपरों को मैंने एक वीडियो में डाल रखा है, इंग्लिश की अलग बना रखी है और रीजनिंग की अलग से वीडियो बना रखी है।